पलवल जिले में किसानों का रुझान फूलों की खेती की तरफ लगातार बढ़ रहा है। जिला बागवानी अधिकारी डॉक्टर अब्दुल रज्जाक ने बताया कि जिले में 250 एकड़ में फूलों की खेती करने का लक्ष्य विभाग द्वारा दिया गया है, जिसमें से 100 एकड़ में किसान गेंदा की खेती कर रहे हैं। किसानों को फूलों की खेती करने के लिए अनुदान दिया जा रहा है। जिला बागवानी अधिकारी डॉक्टर अब्दुल रज्जाक ने बताया कि किसानों को फूलों की खेती करने के लिए लगातार प्रोत्साहित किया जा रहा है। बागवानी विभाग के अथक प्रयासों से गेंदा की खेती लगातार बढ़ रही है। गेंदा की खेती करने के लिए किसानों को एक एकड़ पर छह हजार चार सौ रुपये प्रति एकड़ सब्सिडी प्रदान की जा रही है। सब्सिडी की यह राशि किसान के खाते में डीबीटी के माध्यम से डाली जा रही है। डॉक्टर अब्दुल रज्जाक, जिला बागवानी अधिकारी पलवल। किसान सुंदर ने बताया कि वह गांव मकसूदपुर का रहने वाला है। पिछले कई सालों से गेंदा की खेती कर रहे हैं। गेंदा की खेती करने से काफी लाभ हो रहा है। सुंदर किसान गांव मकसूदपुर पलवल। किसान छतर सिंह निवासी गांव कुलैना ने बताया कि एक एकड़ में गेंदा की खेती करते हैं। गेंदा की खेती करने पर काफी मुनाफा हो रहा है। दो से तीन महीने में फसल तैयार हो जाती है। बाजार में अच्छा रेट मिलता है। इसके साथ टमाटर की भी खेती करते हैं। दोनों फसलों से लाखों रुपए की कमाई कर लेते हैं। उन्होंने किसानों से अपील करते हुए कहा कि गेहूं व धान की खेती को छोड़कर फूलों व सब्जी की खेती करें। चतर सिंह किसान गांव कुलैना पलवल।
मेरा नाम सुंदर है, गाँव मकसूदपुर है। मैं गेंदे की खेती करता हूँ। इसके साथ में और फ्लावर, टमाटर, गोभी, गाजर, मूली की भी खेती करता हूँ। इससे मुझे अच्छा लाभ मिलता है। फरीदाबाद ओल्ड में बेचता हूँ। छांसा मोहना की मंडी करते हैं। किसानों से ये अपील है कि आप भी सब्जी उगाएँ और अच्छे अच्छे मुनाफे पाएँ।
जी मेरा नाम चतर है, मैं गाँव कुलैना से हूँ और मैं टमाटर और फूल की खेती करता हूँ और इसमें अच्छा मुनाफा मिलता है और मार्केट भाव भी बढ़िया मिलता है। पैंतालीस से पचास रुपये किलो तक, सौ रुपये किलो तक फूल का भाव मिल जाता है और पच्चीस से तीस रुपये किलो तक टमाटर का भाव मिला है। और मैं तो भाइयों से, किसानों से यही कहना चाहता हूँ कि आप भी ये फसल बोएँ और अच्छा मुनाफा कमाएँ।
बागवानी विभाग जिला पलवल के लिए वर्ष 2023-24 में जो हमें टारगेट प्राप्त हुआ है, वो टोटल फ्लावर्स के ऊपर ढाई सौ किले का प्राप्त हुआ है, जिसमें से 100 किले गेंदा की खेती के लिए हुआ है। क्योंकि पलवल में गेंदा बहुत लगता है, इसलिए किसानों को ज़्यादा से ज़्यादा हमें प्रोत्साहन प्रोत्साहन राशि दे रहे हैं। और इस गेंदे की खेती के ऊपर एक एकड़ पे चौंसठ सौ रुपये प्रति किला या प्रति एकड़ के हिसाब से अनुदान राशि दी जा रही है। इस कड़ी में लगभग अब तक 20 किसानों को हमने गेंदा की खेती के ऊपर अनुदान राशि दे दी गई है। एक किसान पाँच किले तक अनुदान राशि ले सकता है। अनुदान के लिए वो मेरी फसल मेरा ब्यौरा पे अपना रजिस्ट्रेशन कराएगा, अपना वहाँ मेरा कार्यकर्ता, मेरा जो अधिकारी है वो उसके खेत का खेत का मुआयना करेगा, उस खेत का उसके फ़ोटो लेगा, उस फोटो लेने के पश्चात उसके बिल वो प्रोवाइड करवाएगा फार्मर्स, वो अपना बिल आईडी सारे ऑनलाइन करने के पश्चात डीबीटी के माध्यम से एक महीने के अंदर अंदर अनुदान राशि किसान के खाते में चली जाती है।
भारत, दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र।